करें कि भैया हम तो कहाँ से लाएंगे प्रीवियस ईयर पेपर, हम कहाँ से लाएंगे ये सेल्फ स्टडी, हम कहाँ से लाएंगे ये चीज़। तो यार अगर यही चीज़ करते रहोगे तो फिर आपको नंबर भूल जाने पड़ेंगे नब्बे परसेंट। और अगर आप ये चीज़ फॉलो करते हो तो यहाँ से यहाँ तक जाने में बिल्कुल समय नहीं लगेगा। ये क्वेश्चन मार्क को मैंने आज भर दिया तुम्हारा। तो हाय गाइस, welcome back, मैं Ishan, I hope you all are good and fine. तो फाइनली यार काफ़ी ज़्यादा बच्चों के बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं मेरे पास, कमेंट में भी आते रहते हैं और मेल पर भी आए हैं भैया दो तीन क्वेश्चन, और वो सेम क्वेश्चन है कि भैया सोशल का बता दो। मैथ का तो आपने बता दिया कि चलो एनसीईआरटी कर लो, ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर कर लो, आप सोशल का बताओ, सोशल का कैसे करें। सोशल के में बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन हमसे याद नहीं हो रहे, अब टाइम बचा है बहुत ही कम, थर्टी डेज या ट्वेंटी फाइव डेज, कैसे तैयारी करें, कैसे हम इस वाली कंडीशन से इस वाली कंडीशन में आए, क्या चीज़ करूं मैं, क्या कौन सा गैप फिल करूं, क्या ऐसी चीज़ मैं फिल करूं कि भैया मेरे अच्छे नंबर आ जाए। तो वही वीडियो आज यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं ना, आपको बस ये वीडियो यार दो तीन मिनट लूँगा बस समय मैं आपका, ठीक है, बस दो तीन मिनट का समय लूँगा। इस वीडियो को ज़रूर देखो यार, अगर आप अपने बोर्ड एग्जाम 2021 में सोशल में फोड़ना चाहते हो रियली में, तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो स्टूडेंट सबसे पहले मैं बात कर दूँ क्या, देखो सोशल क्या है, एक तरीके का लैंग्वेज सब्जेक्ट है, ठीक है। मैथ की तरह नहीं कि आपका कोई भी क्वेश्चन आ गया, ठीक है, तो उसमें फॉर्मूला लेगा, साइंस की तरह नहीं कि उसमें रिएक्शन लेगी। ये क्या एक लैंग्वेज सब्जेक्ट है, this is a language subject. तो हमें कुछ चीज़ें ऐसी छोटी मोटी चीज़ें फॉलो करनी है, ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक है, जिससे आपके सीरियसली एक अच्छे खासे नंबर आए। तो सबसे पहले यार देखो कि जब हमें जंग लड़नी है या जब हमें किसी से फाइट करनी है तो हमारे पास हथियार जरूर होने चाहिए, वेपन जरूर होने चाहिए। तो हमारा वेपन यहाँ पे क्या होगा, एक आप, आप सेल्फ स्टडी खरीद लीजिए, ठीक है ना, एक आप सेल्फ स्टडी खरीद लीजिए, और चाहे वो किसी की भी हो, ठीक है, एवरग्रीन की हो या फिर अरिहंत की हो, ठीक है ना, कोई भी पब्लिशर की हो, मैं ये नहीं कह रहा, एवरग्रीन ले लो, ठीक है, सेल्फ स्टडी जरूर होनी चाहिए, ठीक है, ये वाली सेल्फ स्टडी जरूर होनी चाहिए अगर यहाँ पर मूव करना है, क्योंकि भैया इतने सारे क्वेश्चन है, किस किस का आंसर कहाँ कहाँ से ढूंढोगे, पागल बन जाओगे बिल्कुल, ठीक है। समय बिल्कुल रहा नहीं है, और साथ में आपको मैथ भी करना है, साथ में आपको साइंस भी करनी है, ठीक है, बहुत सारे सब्जेक्ट है। सेल्फ स्टडी लो जिसमें आपको आंसर भी मिलेंगे, क्वेश्चन मिलेंगे, और वो क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा तगड़े होते हैं, और प्रीवियस ईयर पेपर के भी कुछ एक आधा क्वेश्चन वहाँ पर मिल जाता है। तो ये चीज़ आपको जरूर फॉलो करनी चाहिए अगर आप सोशल में अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, स्कोर कर रहे हैं। कंडीशन यहाँ पर मुझे अच्छी नहीं लग रही, ये वाली कंडीशन चालीस परसेंट वाली है। जितने बच्चे देख रहे होंगे मैं उनकी एक कंडीशन मान के चल रहा हूँ कि मैं उनकी चालीस से पचास परसेंट वाली है, तो कैसे मूव करेंगे वो नाइन्टी तक। तो ये वाली स्टेप मैं आज को बताने वाला हूँ। तो पहला स्टेप यहाँ पर हमारा खत्म हो चुका है, ठीक है। दूसरा स्टेप ये है, छोटी मोटी चीज लगती होंगी पर है बहुत बड़ा स्टेप, प्रीवियस ईयर के जिसने क्वेश्चन नहीं करे।
प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है, या फिर प्रीवियस ईयर पेपर। अब मेरे पास काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं, इसी वीडियो के नीचे भी आ जाएंगे कि भैया हमारे प्रीवियस ईयर पेपर ही नहीं है, हम कैसे करें। तो यार आप डाउनलोड कर सकते हो, और अगर आपको डाउनलोड नहीं करना और प्रीवियस ईयर के साथ आपको आंसर भी चाहिए तो यार ओसवाल की तरफ से आया एक प्रीवियस ईयर पेपर जिसमें आपको फाइव ईयर के प्रीवियस ईयर मिल जाएंगे लास्ट ईयर के, और जिसमें आपको पूरा Hindi, English, social, math, science सबका आपको प्रीवियस ईयर मिल जाएगा class 10th के लिए, और विद आंसर है। तो यार उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होने की कि जैसे आप कोई प्रीवियस ईयर पेपर डाउनलोड करो उसमें आपका आंसर भी नहीं मिलता है, तो यहाँ पर आपको आंसर भी मिलेंगे, क्वेश्चन मिलेंगे सारे प्रीवियस ईयर। अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर कर लिए तो यार you will get definitely. देखो ये प्रीवियस ईयर पेपर का बहुत ज़्यादा एक तकड़ा वेटेज होता है, वेटेज इन द सेंस कि क्वेश्चन लगते हैं यार। प्रीवियस ईयर उठा के देख लो, 2018 का उठा के देख लो, 2019 का उठा के देख लो। मैंने 2020 का पेपर एनालाइज करा है भाई साहब, उसमें मैक्सिमम प्रीवियस ईयर पेपर थे, ठीक है। तो हमारी क्या ही पहली चीज़ होगी सेल्फ स्टडी, दूसरी चीज़ होगी हमारी प्रीवियस ईयर पेपर, ठीक है। तीसरी चीज़ हमारी क्या है, देखो हमारे पास पढ़ने का चीज़ें हमें मिल गया, self, self study, previous year paper भी मिल गया हमें। अब तीसरी चीज़ ये है कि देखो अब क्या, अब क्या करेंगे, कुछ मूर्ख बच्चे ये सेल्फ स्टडी लेंगे और सेल्फ स्टडी को रटना चालू कर देंगे कि भैया हम तो सेल्फ स्टडी को रटेंगे क्योंकि हम जाकर क्वेश्चन एज it is तारे होंगे। जिसने सेल्फ स्टडी रट ली, पता है इसमें कितने क्वेश्चन है? इसमें अगर मैं एक चैप्टर के बताऊं तो एक चैप्टर के इसमें 100 से ऊपर क्वेश्चन है, 100 से 150 के बीच में क्वेश्चन होंगे। याद कर लोगे 2000 क्वेश्चन नहीं हो सकते। तो आपको ये पढ़ना है कैसे, आपको इसको एक तरीके से रिवाइज करना है, ठीक है, और एग्जाम में जो है आपको अपनी तरफ से लिखना है, अपनी तरफ से एग्जाम में लिखना है। आपको बस इसकी हेडिंग्स याद करनी है सेल्फ स्टडी की, ठीक है, आपको सिर्फ इस सेल्फ स्टडी की हेडिंग याद करनी है, ठीक है। ये कुछ ऐसी चीज़ है जिनको आप फॉलो करके इजीली अच्छे परसेंट ला सकते हो। पर यार फॉलो करने के लिए हमें क्या करें कि भैया हम तो कहाँ से लाएंगे प्रीवियस ईयर पेपर, हम कहाँ से लाएंगे ये सेल्फ स्टडी, हम कहाँ से लाएंगे ये चीज़। तो यार अगर यही चीज़ करते रहोगे तो फिर आपको नंबर भूल जाने पड़ेंगे 90%। और अगर आप ये चीज़ फॉलो करते हो तो यहाँ से यहाँ तक जाने में बिल्कुल समय नहीं लगेगा। ये क्वेश्चन मार्क को मैंने आज भर दिया तुम्हारा। पहला सेल्फ स्टडी, दूसरा प्रीवियस ईयर, तीसरा आपको हेडिंग से याद करनी है, प्लस यहाँ पर आपको लिखने का तरीका पता होना चाहिए। ये कुछ चीज छोटी मोटी चीज़ें देखो, ये अगर आपने सेल्फ, सेल्फ स्टडी में से अगर आपने एक दिन में दो चैप्टर की भी हेडिंग याद कर ली, ठीक है, अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर के दो, दो चैप्टर एक दिन में कर लिए तो आपके दो चैप्टर इतने पक्के तैयार हो जाएंगे कि एग्जाम में उसमें कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आप उतार दोगे पूरा, ठीक है। तो यहाँ पर आपने आ, ये वाला रिवाइज करा, ठीक है, इसमें हेडिंग याद करिए, लिखने का तरीका पता होना चाहिए। एक अच्छी राइटिंग ही बहुत अच्छा इफेक्ट डालते हैं। अगर आपका लिखने का तरीका बेटर है तो यहाँ पे आप कम से कम 20% मार्क्स आप ऐसे ही ले आओगे, एम ही, बिना फालतू के 20% नंबर आ जाएंगे। लिखने का तरीका पता होना चाहिए। लैंग्वेज सब्जेक्ट है, सभी देखते हैं कि भैया जिसकी राइटिंग अच्छी होगी पॉइंट वाइज हम लिखेंगे तो उसका मार्क्स अच्छे बेटर मार्क्स मिलेंगे उसे। इसमें आप एक चीज़ और ऐड कर सकते हो, पॉइंट वाइज, ठीक है ना, पॉइंट वाइज लिखोगे, ठीक है, बता तो सब देंगे, पर तरीका कैसे बताएंगे? पहले सेल्फ स्टडी, मैं तरीका बताऊँ, पहले सेल्फ स्टडी, उसके बाद प्रीवियस ईयर पेपर, फिर हमें क्या करना है, इस सेल्फ स्टडी को रिवाइज करना है, कैसे, हेडिंग वाइज, और फिर हमें क्या करना है, पॉइंट वाइज एग्जाम में लिखना है with good hand writing. Twenty percent marks ए भी बढ़ जाएंगे। और यार मैं गारंटी दे रहा हूँ, ये मेरे ख्याल से ये पूरा करने में, ठीक है, हेडिंग पढ़ना नहीं है, ये ये सेल्फ स्टडी हमें पढ़ना नहीं है पूरा, हर एक क्वेश्चन रटना नहीं है, हेडिंग्स याद करनी है। एक दिन में पांच चैप्टर की भी हेडिंग याद हो सकती हैं, ठीक है ना। हमें एक तरीके से इनको पढ़ना है, एग्जाम में अपनी तरफ से लिखना है। तो यार यहाँ पे और यहाँ तक पहुँचने में आपको मुझे नहीं लगता कि दस से पंद्रह दिन लेंगे बस खाली, और दस से पंद्रह दिन भैया चालीस से नब्बे पहुंच जाओगे, मेरी गारंटी, लिख के रख लो। मैंने पता नहीं कितनों को ये बताया है और मैंने खुद अपने एग्जाम में फॉलो करा था, ठीक है। तो जिसकी तैयारी नहीं हुई यार तो जाके पढ़ लो। फॉलो आपको प्रीवियस ईयर पेपर बाय करना है ओसवाल की साइट से या फिर अमेजोन से, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन दे रखा है, जाओ डिस्क्रिप्शन क्लिक करो, बाय करो, क्वेश्चन करो और अपने बोर्ड में फोड़ो, ठीक है। चलो मिलते हैं next video, thank you so much, bye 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 bye, चलो।